Hello students, how are you? Welcome to my YouTube channel Pankaj Physics Gulati. Students, आपको इस चैनल पर ना केवल graduation and post graduation physics के टॉपिक्स की सबसे आसान एक्सप्लेनेशन देखने को मिलती है, बल्कि आपको साथ के साथ ये भी बताया जाता है कि आपको एग्ज़ाम में क्या और कैसे लिख के आना है, ताकि आप सिर्फ एक VIDEO देख के ही अपने नोट्स बना सकें और एग्ज़ाम्स में बहुत अच्छे मार्क्स ला सकें। तो स्टूडेंट्स, आज इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और पाइए नोटिफिकेशन मेरी नई VIDEO का सबसे पहले। इसी कैटेगरी में आगे बढ़ते हुए आज हम बात करेंगे BSc honours physics semester 6 nuclear and particle physics unit 3 के एक और इम्पॉर्टेंट टॉपिक के बारे में, जिसका नाम है meson theory of nuclear forces and discovery of pion, जिसको हम Yukawa theory of nuclear forces के नाम से भी जानते हैं। तो स्टूडेंट्स, इससे पहले कि हम MESON theory या फिर Yukawa theory of nuclear forces की बात करें, सबसे पहले आपको ये पता होना चाहिए कि न्यूक्लियस के अंदर कौन-कौन से सब एटॉमिक पार्टिकल्स होते हैं। ये है हमारा न्यूक्लियस और इसके अंदर रिजाइड करते हैं दो प्रकार के सब एटॉमिक पार्टिकल्स, जिनको हम न्यूक्लियॉन्स बोलते हैं। और इनमें से एक होता है प्रोटॉन, जो कि यहाँ पर ओपन सर्कल से डिनोट किए गए हैं, और एक होता है न्यूट्रॉन, जिसको हमने डार्क सर्कल से जो यहाँ पर रिप्रेजेंट किया है। और आप जानते हैं स्टूडेंट्स, न्यूट्रॉन जो होते हैं वो न्यूट्रल पार्टिकल्स होते हैं, उन पे कोई भी किसी भी प्रकार का चार्ज एग्जिस्ट नहीं करता, जबकि प्रोटॉन जो होते हैं वो पॉजिटिवली चार्ज पार्टिकल होते हैं। बट स्टूडेंट्स, आप जानते हैं कि जो लाइक चार्जेस होते हैं वो हमेशा रिपेल करते हैं। तो क्वेश्चन यहाँ पर ये उठता है कि अगर प्रोटॉन्स पॉजिटिवली चार्ज पार्टिकल्स हैं तो एक दूसरे को वो रिपेल करेंगे, तो वो कैसे न्यूक्लियस के अंदर एक साथ रह सकते हैं। न्यूक्लियस जो कि बहुत ही छोटा साइज का होता है, nucleus has extremely small size. Even जो लार्जेस्ट न्यूक्लियस होता है उसका जो साइज होता है वो 7 फेमटोमीटर के अराउंड होता है, जहां पर फेमटोमीटर का मतलब होता है 10 की पावर माइनस फिफ्टीन मीटर। तो जो लार्जेस्ट न्यूक्लियस होगा उसकी जो रेडियस होगी वो होगी seven into ten power minus fifteen metre. और इतने टाइनी स्पेस में इतने सारे positively charge particles means proton जो हैं वो कैसे एक साथ रह सकते हैं, तो क्वेश्चन यहाँ पर ये उठता है। अगर हम दो प्रोटॉन्स की बात करें, ये हमारे दो प्रोटॉन्स हैं जिनके बीच में अगर हम डिस्टेंस 1 फेमटोमीटर ले लें तो इनके बीच में जो कूलम्बिक रिपल्सिव फोर्स लगेगी वो हम कैलकुलेट कर सकते हैं by using Coulomb's law. According to Coulomb's law, force acting between Two protons is given by F C is equal to one by four pi epsilon naught E into E by R square, जहां पर ई है चार्ज ऑन वन प्रोटॉन। तो अगर हम कॉन्स्टेंट्स की वैल्यू पुट कर दें, जैसे one by four pi epsilon naught की वैल्यू होती है नाइन इंटू टेन की पावर नाइन, चार्ज ऑन प्रोटॉन होता है वन पॉइंट सिक्स इंटू टेन की पावर माइनस नाइनटीन, और आर यहाँ पर वन फेमटोमीटर है, मीन्स वन इंटू टेन की पावर माइनस फिफ्टीन मीटर। तो जो दो प्रोटॉन्स के बीच में कूलम्बिक रिपल्सिव फोर्स की वैल्यू निकल के आएगी वो निकल के आएगी अराउंड टू थर्टी न्यूटन, जो कि बहुत ही ज़्यादा है, which is quite huge, which is quite huge. ये कितनी ज़्यादा है इसका अंदाजा आप किस बात से लगा सकते हैं। मान लीजिए आपके पास एक 23 किलोग्राम का स्टोन है और उसको आप उठाते हैं तो उसके ऊपर ग्रेविटेशनल पुल कितना लग रहा होगा उस स्टोन के ऊपर, वो लग रहा होगा m into g, means twenty three into, अगर हम g को अप्रोक्सीमेटली 10 मान लें तो 230 न्यूटन का ग्रेविटेशनल पुल लग रहा होगा उस स्टोन के ऊपर इन डाउनवर्ड डायरेक्शन। तो इतनी ज़्यादा फोर्स से दो प्रोटॉन्स जो कि वन फेमटोमीटर डिस्टेंस से सेपरेटेड हैं वो एक दूसरे को रिपेल कर रहे होंगे with the force of 230 newton. तो दो न्यूट्रॉन्स, सॉरी दो प्रोटॉन्स जो कि वन फेमटोमीटर डिस्टेंस से सेपरेटेड हैं और वो एक दूसरे को रिपेल कर रहे हैं 230 न्यूटन फोर्स से, तो वो कैसे न्यूक्लियस के अंदर रह सकते हैं। बात सिर्फ दो प्रोटॉन्स की नहीं है, न्यूक्लियस के अंदर दो से ज़्यादा, इनफैक्ट बहुत ज़्यादा प्रोटॉन जो हैं वो एक साथ रह सकते हैं। तो इसका रीज़न क्या है? इसका रीज़न ये है कि न्यूक्लियस के अंदर कूलम्बिक रिपल्सिव फोर्स के अलावा एक और फोर्स एक्ट करती है और उस फोर्स को हम बोलते हैं nuclear फोर्स। और जो नेचर होता है nuclear फोर्स का वो बहुत ही इंटरेस्टिंग होता है। तो दो प्रोटॉन्स जिनके बीच में डिस्टेंस होगा वन फेमटोमीटर, वो एक दूसरे को रिपेल कर रहे होंगे with a force of 230 newton. साथ के साथ उनके बीच में लग रही होगी एक strong attractive force, means nuclear force. अब ये जो nuclear फोर्स है ये अट्रैक्टिव भी हो सकती है, रिपल्सिव भी हो सकती है। मींस nuclear फोर्स जरूरी नहीं है कि हमेशा अट्रैक्टिव ही होगी, ये रिपल्सिव भी हो सकती है। ये डिपेंड करता है कि न्यूक्लियॉन्स के बीच का डिस्टेंस कितना है। इसको हम एक ग्राफ की हेल्प से समझेंगे, हम वेरिएशन देखेंगे nuclear फोर्स का with respect to distance between two nucleons, और वहां से समझेंगे कि आखिरकार nuclear फोर्स कब रिपल्सिव होगी एंड कब अट्रैक्टिव होगी नेक्स्ट सेक्शन के अंदर। तो स्टूडेंट्स, पिछले सेक्शन में हमने देखा कि न्यूक्लियॉन्स के बीच में ना केवल कूलम्बिक रिपल्सिव फोर्स एग्जिस्ट करती है, साथ के साथ उनमें एक स्ट्रॉन्ग अट्रैक्टिव फोर्स भी एग्जिस्ट करती है जिसको हम nuclear फोर्स बोलते हैं, जो उनको एक दूसरे के साथ बांध के रखती है within such a tiny space of nucleus. अब nuclear फोर्स जो है वो अट्रैक्टिव भी हो सकती है, रिपल्सिव भी हो सकती है। ये डिपेंड करता है कि न्यूक्लियॉन्स के बीच का डिस्टेंस कितना है। अगर हम ग्राफ प्लॉट करें nuclear force F N का with distance R between the nucleons, जिसको हम फेमटोमीटर्स में लेंगे, तो ये देखा गया कि जब डिस्टेंस की वैल्यू 0.8 फेमटोमीटर से कम होगी तो न्यूक्लियर फोर्स जो है वो पॉजिटिव होगी, मींस रिपल्सिव होगी, और ये न्यूक्लियॉन्स को अपार्ट करने की कोशिश करेगी, दूर दूर करने की कोशिश करेगी। ये ज़रूरी भी है क्योंकि इतने कम डिस्टेंस पर हम नहीं चाहते कि न्यूक्लियॉन्स बिल्कुल पास आ जाएं, इतने कम डिस्टेंस पर आ जाएं कि न्यूक्लियस जो है वो अपने आप में ही कोलैप्स हो जाए, क्योंकि, अ, न्यूक्लियॉन्स के बीच में अट्रैक्टिव फोर्स भी लग रही होती है। तो ये भी ज़रूरी है कि 0.8 फेमटोमीटर से कम डिस्टेंस पर न्यूक्लियॉन्स के बीच में रिपल्सिव फोर्स लगे। और अगर न्यूक्लियॉन्स के बीच का डिस्टेंस 0.8 फेमटोमीटर से 2 फेमटोमीटर के बीच का होगा तो न्यूक्लियर फोर्स जो है वो नेगेटिव होगी, मींस अट्रैक्टिव होगी। और मैक्सिमम न्यूक्लियर फोर्स जो है वो कब अट्रैक्टिव होगी, जब न्यूक्लियॉन्स के बीच का डिस्टेंस 1 फेमटोमीटर होगा, तो उस केस में एफ एन जो है वो सबसे ज़्यादा अट्रैक्टिव होगी। और जब डिस्टेंस जो है वो 2 फेमटोमीटर से ज़्यादा हो जाएगा तो न्यूक्लियर फोर्स जो है वो नेग्लिजिबल हो जाएगी। तो इस प्रकार से हमने देखा कि न्यूक्लियर फोर्स जो है वो रिपल्सिव भी हो सकती है, अट्रैक्टिव भी हो सकती है, depending upon the distance between the nucleons. Students, एक खास प्रॉपर्टी nuclear forces की ये भी होती है कि ये चार्ज इंडिपेंडेंट होती है। ये ना केवल दो प्रोटॉन्स के बीच में एक्ट करती है, it also acts between two neutrons and one neutron and one proton also. तो ये ना केवल दो न्यूट्रॉन्स के बीच में एक्ट करेगी, ये दो प्रोटॉन्स के बीच में भी एक्ट करेगी, ये एक प्रोटॉन और एक न्यूट्रॉन के बीच में भी एक्ट करेगी, और एक न्यूट्रॉन और एक प्रोटॉन के बीच में भी एक्ट करेगी। So it act between all kinds of nucleons. Nuclear forces की इस खास बिहेवियर को सबसे पहले सक्सेसफुली एक्सप्लेन किया गया था 1935 में बाय अ जापानीज फिजिस्ट जिनका नाम था हिदेकी yukawa. तो उन्होंने क्या कहा था? उन्होंने ये कहा था कि जो nuclear forces होती हैं वो रिजल्ट होती हैं, किसका रिजल्ट होती हैं? एक्सचेंज ऑफ पार्टिकल्स का रिजल्ट होती हैं। मींस प्रोटॉन्स और न्यूट्रॉन जो होते हैं न्यूक्लियस के अंदर, वो लगातार एक प्रकार का पार्टिकल जो है वो एक्सचेंज कर रहे होते हैं। प्रोटॉन्स एंड न्यूट्रॉन जो हैं वो लगातार एक प्रकार का पार्टिकल जो है वो एमिट भी कर रहे होते हैं एंड साइमल्टेनियसली एब्जॉर्ब भी कर रहे होते हैं। उस पार्टिकल को हम बोलते हैं pion, pion, P I O N. अब ये पायन क्या होता है इसके बारे में हम थोड़ी देर में बात करेंगे। सबसे पहले आप जान लीजिए कि आखिरकार हो क्या रहा है। प्रोटॉन्स एंड न्यूट्रॉन जो हैं वो लगातार पायंस को, एक खास प्रकार के पार्टिकल को एब्जॉर्ब भी कर रहे हैं, एमिट भी कर रहे हैं। और जब भी नेबरिंग प्रोटॉन एंड न्यूट्रॉन जो हैं पायन को एब्जॉर्ब करेंगे एंड एमिट करेंगे तो एक प्रकार का अफेक्ट क्रिएट होगा, एक प्रकार की फोर्स क्रिएट होगी और वो फोर्स को हम बोलते हैं न्यूक्लियर फोर्स। अब इस सारी चीज़ को हम डेली लाइफ के एक एग्जाम्पल से समझ सक-, समझ सकते हैं और वो हम समझेंगे नेक्स्ट सेक्शन के अंदर। तो स्टूडेंट्स, हम meson theory या फिर Yukawa theory of nuclear forces को एक डेली लाइफ के एग्जाम्पल से भी समझ सकते हैं। मान लीजिए आपके पास दो चिल्ड्रन हैं, एक का नाम है टीना, एक का नाम अजय है और ये एक पार्क की बैडमिंटन कोर्ट पर बैडमिंटन खेल रहे हैं। yukawa ने ये कहा कि आप nuclear forces को इमेजिन कर सकते हैं अगर आप ये मान के चलें कि जो प्रोटॉन्स एंड न्यूट्रॉन्स हैं inside the nucleus, they are playing badminton with each other, और आप दूर से ही इन दो बच्चों को बैडमिंटन खेलता हुआ देख रहे हैं। तो जब आप दूर से इनको बैडमिंटन खेलता हुआ देखेंगे तो आप बहुत ही हैरान करने वाली चीज़ें जो हैं, बहुत ही पिक्यूलियर चीज़ें जो हैं वो ऑब्जर्व करेंगे। ये दोनों बच्चे जो हैं वो खेल रहे हैं, एंजॉय कर रहे हैं और इस बात को श्योर कर रहे हैं कि ये शटल जो है वो ग्राउंड को हिट ना करे, ग्राउंड को टच ना करे। जब टीना इस शटल को हिट करने के लिए अपना रैकेट जो है उठाती है तो उसको पीछे रिकॉइल जो है वो एक्सपीरियंस होता है according to Newton's third law of motion, according to which for every action there is equal and opposite reaction. तो टीना जब अपना रैकेट उठाती है शटल को हिट करने के लिए तो उसको रिकॉइल एक्सपीरियंस होता है, और जब शटल जो है कोर्ट के इस तरफ जाती है तो अजय जो है आगे की तरफ मूव होता है to hit the shuttle back to Tina. तो यहाँ पर हम देख सकते हैं कि टीना और अजय के बीच में मोमेंटम का ट्रांसफ़र हो रहा है और rate of change of momentum जो है वो किसके बराबर होता है according to Newton second law, it is equal to F, D P by D T is equal to F. जब टीना और अजय बैडमिंटन खेल रहे होंगे तो वो एक प्लेस पर नहीं रहेंगे, उनको आगे पीछे मूव होना होगा to play the badminton so that shuttle does not hit the ground. उनको ये श्योर करना है कि शटल जो है वो ग्राउंड को टच ना करे और इसके लिए उनको लगातार बैक एंड फोर्थ जो है वो मूव करना होगा। और एक खास बात ये है कि टीना एंड अजय जो है वो बिल्कुल क्लोज भी नहीं आ सकते एक दूसरे के, बिल्कुल पास भी नहीं आ सकते क्योंकि यहाँ पर एक नेट लगा होता है, और ये एक दूसरे से ज़्यादा दूर भी नहीं जा सकते क्योंकि अगर वो बैडमिंटन कोर्ट से बाहर जाते हैं तो वो फाउल माना जाता है। तो ना तो वो बिल्कुल पास आ सकते हैं ना ज़्यादा दूर जा सकते हैं।
उनको एक इंटरमीडिएट डिस्टेंस पर रहना होगा to play the badminton, to ensure that shuttle does not touch the ground. Means यहाँ पर उनके बीच में एक प्रकार की बॉन्डिंग, एक प्रकार की इनविजिबल फोर्स एक्ट करेगी जो इनको होल्ड करेगी एक साथ, ताकि ये बैडमिंटन जो है अच्छे से खेल सकें। यही नेचर जो है वो nuclear forces का होता है। जो प्रोटॉन्स एंड न्यूट्रॉन्स होते हैं वो लगातार एक दूसरे के साथ एक प्रकार के पार्टिकल का आदान प्रदान कर रहे होते हैं, जिसको हम बोलते हैं पाई मेसॉन्स। शॉर्ट फॉर्म में उसको हम पायंस बोलते हैं। अगर आप टीना को न्यूट्रॉन मान लें और अजय को प्रोटॉन मान लें तो ये लगातार एक पार्टिकल का मीन्स इस शटल का आदान प्रदान करते रहते हैं एक दूसरे के साथ, लगातार एक पार्टिकल को एमिट एंड अब्जॉर्ब करते रहते हैं। इसने पार्टिकल एमिट किया, इसने अब्जॉर्ब किया, इसने एमिट किया, इसने अब्जॉर्ब किया, और जिसकी वजह से एक फोर्स का इफेक्ट जो है वो क्रिएट होता है, जिसको हम बोलते हैं न्यूक्लियर फोर्स। और ये शटल जो होगी यहाँ पर, ये pi meson होगा। इस प्रकार से हम meson theory of nuclear forces को एक्सप्लेन कर सकते हैं। yukawa ने ये कहा कि exchange of this particle will create a force, जिसको हम बोलते हैं nuclear force. Protons and neutron जो हैं वो लगातार इस पार्टिकल का आदान प्रदान करते रहते हैं, जिसके कारण न्यूक्लियर फोर्स जो है वो एग्जिस्ट करती है विद इन द न्यूक्लियस. अब ये जो पाई मेजोन्स होते हैं ये तीन प्रकार के हो सकते हैं। हमारे पास पॉजिटिवली चार्ज पाई मेजोन्स भी हो सकते हैं, जिनको हम पाई प्लस मेजोन्स बोलते हैं। हमारे पास नेगेटिवली चार्ज पाई मेजोन्स भी हो सकते हैं, जिसको हम पाई नेगेटिव मेजोन्स बोलते हैं। हमारे पास न्यूट्रल पाई मेजोन्स भी हो सकते हैं, जिसको हम पाई जीरो मेजोन्स भी बोल सकते हैं। पाई मेजोन्स को ही शॉर्ट फॉर्म में हम पायंस बोलते हैं। तो पाई मेजोन्स एंड पायंस जो हैं they are the same thing. तो students, Yukawa theory of nuclear forces हमें ये कहती है कि जो प्रोटॉन्स एंड न्यूट्रॉन्स होते हैं न्यूक्लियस के अंदर, वो लगातार एक प्रकार के पार्टिकल का एक्सचेंज करते रहते हैं। They are continuously emitting and absorbing a kind of particle, जिसको हम पाई मेजोन्स बोलते हैं, जिससे एक फोर्स का इफेक्ट जो है वो क्रिएट होता है, जिसको हम बोलते हैं न्यूक्लियर फोर्स। और इसी इफेक्ट के कारण, इसी न्यूक्लियर फोर्स के कारण जो हमारे न्यूक्लियॉन्स होते हैं वो न्यूक्लियस के अंदर रह पाते हैं और न्यूक्लियस को स्टेबल बनाते हैं। अब जब neutrons and protons pi mesons का एक्सचेंज करेंगे, इनको एमिट या एब्जॉर्ब करेंगे, तो ट्रांसफॉर्मेशंस कैसी रहने वाली हैं, आइए उसको भी देख लेते हैं। मान लीजिए स्टूडेंट्स, एक न्यूट्रॉन ने पाई नेगेटिव meson जो है वो एमिट किया और ये प्रोटॉन में कन्वर्ट हो जाएगा। जब एक न्यूट्रॉन पाई नेगेटिव meson एमिट करेगा तो ये प्रोटॉन में कन्वर्ट होगा। प्रोटॉन प्रोटॉन पे पॉजिटिव चार्ज होता है, यहाँ पर नेगेटिव है तो पॉजिटिव नेगेटिव कैंसिल हो जाएगा, जीरो हो जाएगा, तो न्यूट्रॉन पे चार्ज भी जो है वो जीरो होगा। तो law of conservation of charge यहाँ पर ओबे हो रहा है। इस पाई नेगेटिव meson को जो कि न्यूट्रॉन ने एमिट किया है, it can be absorb by another proton and then it will convert into neutron. तो स्टूडेंट्स ये ट्रांसफॉर्मेशंस भी हो सकती हैं। इसी प्रकार से एक प्रोटॉन जो है वो पाई प्लस meson जो है वो एमिट करके न्यूट्रॉन में कन्वर्ट हो सकता है। ये पाई प्लस meson जो कि प्रोटॉन ने एमिट किया है, ये पाई प्लस meson किसी और न्यूट्रॉन के द्वारा एब्जॉर्ब करके ये प्रोटॉन में भी कन्वर्ट हो सकता है। तो ये ट्रांसफॉर्मेशंस के अकॉर्डिंग प्रोटॉन जो है न्यूट्रॉन में या फिर न्यूट्रॉन जो है वो प्रोटॉन में कन्वर्ट होते रहते हैं by continuously emitting and absorbing pi negative and pi plus mesons. तो क्या हमेशा ही प्रोटॉन न्यूट्रॉन में कन्वर्ट होगा या न्यूट्रॉन प्रोटॉन में कन्वर्ट होगा? ऐसा जरूरी नहीं है, प्रोटॉन प्रोटॉन में भी रह सकता है, न्यूट्रॉन न्यूट्रॉन में भी कन्वर्ट हो सकता है। और तो उसके लिए ट्रांसफॉर्मेशंस कैसी होंगी उस पर भी एक नज़र ले लीजिए। तो मान लीजिए न्यूट्रॉन ने एक न्यूट्रल meson एमिट किया तो वो न्यूट्रॉन ही रहेगा। इसी प्रकार से इस न्यूट्रल meson को अगर कोई और दूसरा न्यूट्रॉन एब्जॉर्ब करता है तो वो न्यूट्रॉन ही रहेगा। इसी प्रकार से अगर कोई प्रोटॉन एक न्यूट्रल pi meson एब्जॉर्ब करता है तो वो प्रोटॉन ही रहेगा, और इस एमिटेड न्यूट्रल pi meson को अगर कोई और दूसरा प्रोटॉन एब्जॉर्ब करता है तो वो प्रोटॉन ही रहेगा। तो ये ट्रांसफॉर्मेशंस जो हैं वो लगातार न्यूक्लियस के अंदर चलती रहती हैं, जिसकी वजह से प्रोटॉन न्यूट्रॉन में, न्यूट्रॉन प्रोटॉन में या फिर न्यूट्रॉन न्यूट्रॉन में एंड प्रोटॉन प्रोटॉन में कन्वर्ट होता रहता है, और एक्सचेंज ऑफ pi mesons जो हैं वो लगातार होता रहता है between the nucleons, that is between protons and neutrons. और यही चीज़ जो है nuclear forces को एक्सप्लेन करती है। इन्हीं एक्सचेंजेस की वजह से अफेक्ट क्रिएट होता है जिसको हम न्यूक्लियर फोर्स बोलते हैं, जो कि इन न्यूक्लियॉन्स को न्यूक्लियस के अंदर बांध के रखता है। तो स्टूडेंट्स मान लेते हैं हम एक प्रोटॉन जो है वो पाई प्लस meson एमिट करके न्यूट्रॉन में कन्वर्ट हो रहा है। मीन्स प्रोटॉन जो है वो न्यूट्रॉन में कन्वर्ट हो रहा है by emitting pi plus meson. ये पाई प्लस meson यहाँ से यहाँ जाएगा। अब क्योंकि pi meson एक पार्टिकल है तो इसका कुछ मास होगा, उस मास को हम मान लेते हैं एम पाई प्लस। तो प्रोटॉन ने पाई प्लस एमिट किया है तो इसके मास में से, प्रोटॉन के मास में से पाई प्लस meson का मास जो है वो कम हो जाना चाहिए। सो, जो ऑब्जर्व्ड मास होना चाहिए प्रोटॉन का वो होना चाहिए M P minus M pi plus, और न्यूट्रॉन ने क्योंकि ये एब्जॉर्ब किया है तो इसका मास हो जाना चाहिए M N which is mass of neutron plus mass of pi plus meson.
बट स्टूडेंट्स, जब हमने एक्सपेरिमेंटल स्टडी की तो हमें ये पता चला कि जब पाई प्लस meson एमिट किया गया प्रोटॉन के द्वारा एंड एब्जॉर्ब किया गया न्यूट्रॉन के द्वारा, तो इन दोनों के ऑब्जर्व्ड मासेस जो हैं वो पहले की तरह ही रहे, इनमें कोई भी फ्लक्चुएशन नहीं आई, इनमें कोई भी चेंज नहीं आया। होना तो ये चाहिए था इसका मास जो है वो कम हो जाना चाहिए था, इसका मास जो है बढ़ जाना चाहिए था by the mass of M pi plus, but ऐसा ऑब्जर्व नहीं हुआ। तो यहाँ पर एक्सचेंज भी हो रहा है पार्टिकल का, बट वो एक्सपेरिमेंटली डिटेक्ट भी नहीं हो रहा। इसको कैसे एक्सप्लेन किया जाए? इसको हम क्वांटम मैकेनिकली एक्सप्लेन कर सकते हैं और क्वांटम मैकेनिक्स का हम बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रिंसिपल यहाँ पर यूज़ में ला सकते हैं, जिसको हम बोलते हैं हाइजेनबर्ग अनसर्टेनिटी प्रिंसिपल, जो कि हमें कहता है कि अगर कोई भी फिजिकल क्वांटिटी है जिसको हम मेजर कर सकते हैं तो उसकी मेजरमेंट की जो एक्यूरेसी होती है वो लिमिटेड होती है। मींस हर एक फिजिकल क्वांटिटी की मेजरमेंट जो है उसमें कुछ ना कुछ लिमिटेशंस रहती हैं। तो यहाँ पर हम इसको कैसे एक्सप्लेन कर सकते हैं कि ये एक्सचेंज भी हुआ है और ये एक्सचेंज हमें ऑब्जर्व भी नहीं हुआ, मासेस में कोई फ्लक्चुएशंस भी नहीं आया। यहाँ पर पार्टिकल्स का आदान प्रदान हो रहा है, मीन्स यहाँ पर एनर्जी का ट्रांसफ़र हो रहा है, क्योंकि पाई प्लस meson के कॉरस्पॉन्डिंग जो एनर्जी होगी वो होगी पाई प्लस एम सी स्क्वायर। अगर हम यहाँ पर रिलेटिविस्टिक केस की बात करें तो एनर्जी का फॉर्मूला होता है E is equal to M C square. तो एक पाई प्लस meson के साथ जो एनर्जी एसोसिएटेड होगी वो एम प्लस सी स्क्वायर होगी। तो यहाँ से एनर्जी डिक्रीज हुई है, यहाँ पर एनर्जी गेन हुई है। तो हम मान लेते हैं कि ये जो एनर्जी का ट्रांसफर हुआ है बहुत शॉर्ट इंटरवल ऑफ टाइम में हुआ है और वो इंटरवल ऑफ टाइम है डेल्टा टी। तो हम इस प्रोसेस को एक्सप्लेन कर सकते हैं कि ये क्यों नहीं एक्सपेरिमेंटली डिटेक्ट हुई। तो हाइजेनबर्ग अनसर्टेनिटी प्रिंसिपल क्या कहता है कि यहाँ पर जो एनर्जी का ट्रांसफर होगा डेल्टा ई और कितने टाइम में हुआ है, डेल्टा टी टाइम में हुआ है, तो इनकी मेजरमेंट में जो एक्यूरेसी रहेगी उनका जो प्रोडक्ट होगा वो एच कट के बराबर होगा, अप्रोक्सीमेटली उसके बराबर होगा। तो अगर हम यहाँ पर डेल्टा ई की वैल्यू पुट कर दें एम पाई सी स्क्वायर, अब डेल्टा टी कैसे निकालेंगे? मान लेते हैं कि इन प्रोटॉन्स और न्यूट्रॉन्स के बीच का जो डिस्टेंस है वो 1.7 फेमटोमीटर है, और अगर हम ये माने कि जो पाई प्लस meson एमिट हुआ है ये वेलोसिटी ऑफ लाइट सी से ट्रेवल कर रहा है, तो डेल्टा टी क्या होगा, डिस्टेंस अपॉन स्पीड। डिस्टेंस कितना है 1.7 फेमटोमीटर, मींस 1.7 इंटू टेन की पावर माइनस फिफ्टीन मीटर, और सी, सी को हम ऐसी रहने देते हैं अभी। तो डेल्टा टी की अगर हम वैल्यू पुट कर दें 1.7 इंटू टेन की पावर माइनस फिफ्टीन बाई सी, और यहाँ से एक सी से सी कैंसिल कर दें, और अगर हम क्रॉस मल्टीप्लाई करके एम प्लस पाई की वैल्यू निकालें, एच कट को हम एच अपॉन टू पाई लिखेंगे, प्लैंक्स कांस्टेंट की वैल्यू आपको पता है six point three four into ten की पावर माइनस थर्टी फोर, सी की वैल्यू आपको पता है three into ten power eight metre per second. तो यहाँ से एम पाई प्लस की जो वैल्यू निकल के आएगी वो अप्रॉक्सीमेटली इतनी निकल के आएगी टू इंटू टेन की पावर माइनस ट्वेंटी एट के जी। तो यहाँ से हम pi meson का जो मास है उसका अंदाज़ा लगा सकते हैं, एस्टिमेशन लगा सकते हैं। ये एक्यूरेट मास नहीं है क्योंकि यहाँ पर हमने डिस्टेंस जो है वो एस्टिमेटेड डिस्टेंस लिया है। तो यहाँ पर जो ये मास निकल के आया है वो एस्टिमेटेड मास निकल के आया है pi meson का। तो हाइजेनबर्ग अनसर्टेनिटी प्रिंसिपल का यूज करके हम pi meson का मास जो है वो एस्टिमेट कर सकते हैं। तो स्टूडेंट्स, पिछले सेक्शन में हाइजेनबर्ग अनसर्टेनिटी प्रिंसिपल का यूज करते हुए हमने पाई प्लस meson का मास फाइंड किया जो कि ये निकल के आया। तो अगर हम इसको कंपेयर करें मास ऑफ इलेक्ट्रॉन से जो कि होता है 9.1 इंटू टेन की पावर माइनस थर्टी वन के जी, तो यहाँ से जो हमें कंक्लूजन मिला वो ये मिला कि जो मास ऑफ pi meson होगा वो about 220 times mass of electron होगा। मींस प्रोटॉन ने पाई प्लस meson एमिट किया, न्यूट्रॉन ने पाई प्लस meson जो है वो एब्जॉर्ब किया, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन के बीच में पाई प्लस का एक्सचेंज हुआ और हमने वो प्रोसेस एक्सपेरिमेंटली डिटेक्ट भी नहीं हुई क्योंकि प्रोटॉन और न्यूट्रॉन के मासेस में कोई भी फ्लक्चुएशन नहीं हुआ। फिर हमने हाइजेनबर्ग अनसर्टेनिटी प्रिंसिपल का यूज़ किया और फिर हमने देखा कि वो प्रोसेस हो भी रही है, एक्सपेरिमेंटली डिटेक्ट भी नहीं हो रही, तो उस केस में जो मास ऑफ द पार्टिकल होना चाहिए वो 220 टाइम्स मास ऑफ इलेक्ट्रॉन होना चाहिए। तो जो yukawa theory की सक्सेस थी वो इस बात से आती है कि बाद में जब एक्सपेरिमेंट्स हुए तो हमें कुछ ऐसे पार्टिकल्स का पता लगा जो कि थे पाई प्लस meson, उसका मास जो है वो एक्सपेरिमेंटली फाउंड किया गया, वो मिला 270 mass of electron which is approximately same जो हमारा yukawa theory से हमें mass of pi plus meson मिला था वो 220 टाइम्स मास ऑफ इलेक्ट्रॉन मिला था। एक्सपेरिमेंटली जो मास ऑफ pi meson मिला पाई प्लस meson वो 270 टाइम्स मास ऑफ इलेक्ट्रॉन मिला। और जो पाई जीरो meson का जो मास है, न्यूट्रल meson का जो मास है वो 264 मास ऑफ इलेक्ट्रॉन हमें मिला। मीन्स कुछ ऐसे पार्टिकल्स हमें एक्सपेरिमेंटली फाउंड हुए जिनका मास जो है वो इतने टाइम्स मास ऑफ इलेक्ट्रॉन था, जिससे हमारी yukawa theory को सक्सेस जो है वो कंफर्म होती है। अभी जो pi mesons हैं या पायंस हैं ये एक्सट्रीमली अनस्टेबल पार्टिकल्स होते हैं। जैसे ही ये फ्री होते हैं तो ये फर्दर डिसइंटीग्रेट हो जाते हैं एलिमेंट्री पार्टिकल्स में। Pi mesons are highly unstable. The moment they become free, they further disintegrate into elementary particles according to these reactions. Pi plus will decay to mu plus and gamma mu plus. Pi minus will decay to Mu minus plus gamma mu minus and pi zero will decay into two gamma ray photons. और जो एवरेज लाइफ होती है चार्ज पायोन्स की, means pi plus and pi minus की, वो सेम होती है और वो होती है टू पॉइंट सिक्स इंटू टेन के पावर माइनस एट सेकेंड, जो कि बहुत कम है। और जो एवरेज लाइफ होती है न्यूट्रल pi meson की, वो होती है एट पॉइंट फोर इंटू टेन की पावर माइनस सेवनटीन सेकेंड। तो इनकी एवरेज लाइफ कम होने की वजह से ये फर्दर डिसइंटीग्रेट हो जाते हैं जैसे ही ये फ्री होते हैं अकॉर्डिंग टू दीज रिएक्शंस। तो स्टूडेंट्स, इस प्रकार से हम nuclear forces को एक्सप्लेन कर सकते हैं। प्रोटॉन्स एंड न्यूट्रॉन जो हैं वो लगातार पार्टिकल्स का, पाई मेसॉन्स का, पायंस का एक्सचेंज करते रहते हैं, लगातार एक दूसरे के साथ बैडमिंटन खेलते रहते हैं और एक अफेक्ट क्रिएट करते हैं जिसको हम nuclear forces बोलते हैं, जो उनको न्यूक्लियॉन्स को न्यूक्लियस के अंदर बांध के रखता है। तो स्टूडेंट्स, ये थी आपकी बहुत ही इंटरेस्टिंग yukawa और meson theory of nuclear forces. इसको हम, अ, समटाइम्स एक्सचेंज पार्टिकल थ्योरी भी बोलते हैं। तो स्टूडेंट्स, आई होप आज आपको आज का टॉपिक जो है वो अच्छे से क्लियर हुआ होगा। मिलेंगे किसी और important topic of nuclear and particle physics के साथ। Till then take care.